Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, terra classic में आप लोगों को लास्ट 24 आवर के अंदर थोड़ा बहुत ही सही लेकिन काफी अच्छी रिकवरी होता हुआ दिखा होगा। terra classic जो आज की डेट में आईएनआर में डॉट के बाद जीरो के साथ 24 की सीरीज में है, 5.21% अप। कॉइन मार्केट कैप पर जो रैंक है वो एक बार वापसी रिकवर करता हुआ 31 आ चुका है। Trading volume approx 30% bullish signal के साथ। मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर भी अप्रॉक्स 5% का एक बार दोबारा से इंपैक्ट हुआ है, जिस वजह से terra classic 31 रैंक पर एक बार फिर से पहुंच गया। दोस्तों, जैसे आप लोग जानते हो, पिछले 3 दिन से terra classic और terra luna 2.0 से रिलेटेड काफी बड़े न्यूज थे, काफी बड़े डंप के न्यूज थे, लेकिन 3 ही दिन के अंदर terra luna classic जो ऑलरेडी एक community driven token, community driven project बताया जा रहा है, आज उसकी बुलिश रिकवरी कहीं ना कहीं पर हमें देखने को मिल चुकी है और आने वाले 2 से 3 दिन और ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। 20 सितंबर तक एक एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि terra classic थोड़ा बहुत रिकवरी जरूर करेगा, लेकिन आफ्टर ट्वेंटी सितंबर terra classic बहुत अच्छा जाने के चांस बन जाते हैं। और यहां पर कहीं ना कहीं it's not only about terra classic, अगर आप लोग terra luna 2.0 की भी बात करो तो terra luna 2.0 में भी लास्ट 24 आवर में 7% की रिकवरी देखी गई है, रैंक 87 पहुंच चुका है और 246। इवन अगर मैं ट्रेडिंग वॉल्यूम की भी बात करूं तो 37% ग्रीन सिग्नल के साथ इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम भी अप है। देखिए, terra luna 2.0 में इतना बड़ा चेंजेस कैसे हुआ, उसका रीजन है terra luna का इकोसिस्टम अपग्रेड। इस टाइम पर terra luna के इकोसिस्टम के अंदर काफी बड़े प्रोजेक्ट ऑलरेडी जुड़ चुके हैं और काफी टाइम से जो एनएफटीज की वेट हो रही थी, अब एनएफटी बेस्ड गैलेक्टिक पुंग पंक्स जो बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट माना जाता है एनएफटी मार्केट प्लेस की दुनिया में या एनएफटी के, अ, मार्केट के अंदर, तो वहां पर गैलेक्सी पंक जो है वो अब लाइव हो चुका है terra ब्लॉकचेन पर। इसके अलावा रैंडम अर्थ, कैपापुल्ट, जोडिक प्रोटोकॉल और ट्विटर स्पेस भी कहीं ना कहीं पर terra इकोसिस्टम के अपडेट का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुके हैं। लेकिन यहां पर आप लोग फिर देख रहे होंगे कि एक बार फिर से luna classic जो है वो ट्विटर पर ट्रेंड करता हुआ। इस ट्रेंड के जब आप लोग रीजन जानने की कोशिश करोगे तो इस रीजन में सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो है बाइनेंस की तरफ से अपडेट। बाइनेंस की इस न्यूज में बिल्कुल क्लियर किया गया है कि एक बार फिर से 20 सितंबर के बाद एक हिस्टोरिकल कमबैक देखा जा सकता है because of 1.2 tax burn proposal which is approved by several of crypto exchanges as well as आज हम बोल सकते हैं बाइनेंस इज आल्सो एक्सेप्टेड कि 1.2 टैक्स रेट बर्न प्रपोजल जो है उसको फाइनली अब कंफर्म किया जा चुका है। तो कहीं ना कहीं पर इसके अंदर जो नंबर ऑफ पैरामीटर्स हैं, जो number of terms and conditions हैं, उनको फाइनली इंप्लीमेंट किया जा रहा है और उस इंप्लीमेंटेशन के लिए बोला जा रहा है कि 20 सितंबर तक फाइनली इंप्लीमेंटेशन हो जाएगा और उसके बाद जो terra कम्युनिटी के ब्लॉकचेन मेंबर्स हैं या बोले terra कम्युनिटी के फाउंडर्स हैं या मेंबर्स हैं, वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आफ्टर ट्वेंटी, ट्वेंटिएथ ऑफ सितंबर terra classic के अंदर एक हिस्टोरिकल कमबैक आ सकता है। ऑलरेडी लास्ट मंथ की अगर आप रिकवरी देखें तो काफी अच्छी रिकवरी पर terra classic इस टाइम पर खड़ा है। अगर आप लोग वन मंथ का कंपेयर करके देखें terra classic से, तो वन मंथ पहले 43 के अप्रॉक्स बहुत अच्छे ऑल टाइम हाई पे गया था, लेकिन अब फाइनली जो है वो 24 है, मतलब अप्रॉक्स अभी देखा जाए तो सीरीज वाइज हाफ डाउन है। तो ये रिकवरी जो है वो आने वाले तीन से चार दिन में कहीं ना कहीं पर एक पॉजिटिव वे में एक्सपेक्ट की जा रही है कि एक बार दोबारा से वो अपने 43 की सीरीज को ब्रेक करके आगे तक जाएगा और एक हिस्टोरिकल कमबैक बनेगा luna classic. इसके अलावा आपको देख, आपने देखा होगा कि luna classic से रिलेटेड काफी सारे एयर ड्रॉप चल रहे हैं, काफी सारे लोग गिव अवे कर रहे हैं। बट मैं आप लोगों को बोलूंगा आप जब अपना एड्रेस शेयर करते हैं तो प्लीज सिक्योर रहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ये भी स्कैम करने के लिए बनाया गया है। मतलब आपको लग रहा है एयर ड्रॉप हो रहा है, गिव अवे हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं पर आपके वॉलेट के साथ भी हो सकता है कोई स्कैम हो, क्योंकि अभी प्रॉपर crypto में कि, अ, कैसे वॉलेट ट्रांसफर करना है, वॉलेट में कैसे रिसीव करने हैं, कई बार आप अपनी पूरी हैंडलिंग वॉलेट की सामने वाले को दे देते हो। उस केस में क्या होता है कि आपके वॉलेट के पास ऑलरेडी कोई प्रीवियस बैलेंस होता है, तो वो भी कहीं ना कहीं पर आपके साथ स्कैम कर लिया जाता है। तो इन चीज़ों से प्लीज़ थोड़ा बच कर रहिए, क्योंकि आप भी जानते हैं इस टाइम पर crypto के नाम पर बहुत सारे स्कैम चल रहे हैं, बहुत सारे लोग अननेसेसरी बातें करके, और कई लोग तो सिर्फ लालच में कि crypto से बहुत पैसा कमाना है, crypto से बहुत पैसा आ रहा है, उस लालच में अननेसेसरी दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये ट्रांसफर कर देते हैं और उनका वो फाइनली स्कैम हो जाता है। तो कहीं ना कहीं पर अगर आपका ट्रेडिंग पर फोकस है तो इस टाइम पर terra classic जो है वो एक पोटेंशियल बेस्ड प्रोजेक्ट बना हुआ है और ट्वेंटिएथ ऑफ सितंबर के बाद इसकी अच्छी खासी पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन भी की जा रही है। But please keep it in mind, cryptocurrency market एक हाईली वॉलेटाइल मार्केट है। So if you want to buy any kind of crypto token और you want to start any kind of minting और mining based project, please do your own research before buying और start any kind of project. This is the overall latest update on Luna Classic. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.